Hello friends, welcome to my YouTube channel thepetvision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आपने थंबनेल में देख ही चुके हो कि आज का जो हमारा जो टॉपिक है क्या है। आज हम गाइस आपको rabies के बारे में बताएंगे, आपको क्लैरिफाई करेंगे, आपके जितने भी जो डाउट्स है इस वीडियो के अंदर ही हम कवर कर देंगे सारे के सारे। तो गाइस जो rabies जो होता है, rabies का दूसरा नाम होता है हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया यानी वो वाटर से डरेगा, जो आपका एनिमल है, जो डॉग है, वो वाटर से डरना स्टार्ट कर देगा। अब गाइस आपको एक बात ज़रूर ध्यान देनी है, जो rabies जो एक बीमारी होती है वो जूनोटिक वायरल डिजीज़ होती है। जूनोटिक का मतलब क्या होता है गाइस, एनिमल से ह्यूमन बींग्स में फैल सकती है। तो आपको इस चीज़ के बारे में ज़रूर ध्यान देना है कि ये आपको भी हो सकती है बीमारी। तो गाइस इसके अंदर जो आपको सबसे फर्स्टली जो सिम्टम शो होगा वो ट्रेम्बलिंग ऑफ मसल्स हो जाएगी और excessive salivation करेगा, यानी मसल्स कांपने लग जाएगी और ज़्यादा मात्रा में उसके सलाइवेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको ये ज़रूर ध्यान देना है। अब गाइस हम बात करते हैं इसकी ईटियोलॉजी की कि क्या कारण होते हैं। देखिए गाइस वायरस है तो वायरस ही होगा। उस वायरस का नाम है गाइस लीजा वायरस, या आप जिसे रेब्डो वायरस भी बोल सकते हो, या, या आप जिसे rabies वायरस भी बोल सकते हो। अब गाइस हमारी जो वीडियो का मेन जो पार्ट है, जो सिम्टम्स है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और आपको स्क्रीन पे उनकी पिक्स भी दिखेगी, जो भी आपको सिम्टम बताया जाएगा। तो गाइस सबसे पहले ये तीन फॉर्म में पाई जाती है। पहली फॉर्म होती है गाइस प्रोड्रोमल फॉर्म, दूसरी होती है फ्यूरियस फॉर्म और तीसरी होती है डम फॉर्म या पैरालिटिक फॉर्म भी जिसे आप बोल देते हो। तो गाइस जो जम जो डम फॉर्म या जो पैरालिटिक फॉर्म है काफ़ी ज़्यादा घातक एक फॉर्म होती है, इसके अंदर आपके डॉग की डेथ होना भी पॉसिबल होता है। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोड्रोमल फॉर्म की। तो गाइस प्रोड्रोमल फॉर्म में क्या होता है, जो आपका जो भी एनिमल है वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवनेस शो करेगा, यानी आपको ही इग्नोर करेगा, खाना नहीं खाएगा, बट उसका टेम्परेचर नॉर्मल ही है। आप चेक करवाओगे तो टेम्परेचर उसका नॉर्मल आएगा। सिर्फ बेसिकली सिम्टम है खाना नहीं खाएगा, आपको इग्नोर करेगा और थोड़ा सुस्त पड़ा रहेगा और एक जगह बैठा रहेगा। अब गाइस दूसरी फॉर्म की हम बात करते हैं जिसका नाम है फ्यूरियस फॉर्म। ये थोड़ी घातक बन जाती है प्रोड्रोमल फॉर्म के बाद। इसमें क्या होता है गाइस, जो आपके जो डॉग की आईज होती है यानी जो प्यूपिल होता है वो डायलेट कर जाएगा, जो जबड़ा होता है वो ड्रॉप्ड कर जाएगा, यानी नीचे की तरफ ड्रॉप्ड कर जाएगा। और गाइस काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवनेस उसके नेचर में आपको देखने को मिलेगी और आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, बिल्कुल भी कंट्रोल में ही नहीं आएगा और इतनी ज़्यादा एग्रेसिवनेस शो करेगा कि आपके कंट्रोल से तो बिल्कुल ही बाहर हो जाएगा। और गाइज अब हम लास्ट जो हमारे जो फॉर्म है, जो पैरालिटिक फॉर्म या डम फॉर्म है, उसके बारे में आपको बताते हैं। गाइज पैरालिटिक आप नाम से ही समझ रहे होंगे कि पैरालिसिस होता है डॉग के अंदर पैरालिटिक फॉर्म में। और गाइज इसके अंदर क्या होगा, जो लैरिंग्स या जो फेरिंग्स का जो रीजन होता है, यानी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर आते हैं, वो पैरालाइज हो जाते हैं, यानी बिल्कुल ही काम करना बंद कर देंगे। तो गाइज अब मेन पार्ट थे, मेन ही पार्ट ही काम करना बंद कर गए तो एनिमल की डेथ होना तो पॉसिबल है ही।
तो गाइस इसके अंदर जो पैरालिटिक फॉर्म या जो डम फॉर्म है इसके अंदर डेथ हो जाती है आपके डॉग की। अब गाइस मैं बात करता हूँ इसके डायग्नोसिस की। देखिए गाइस डायग्नोसिस करना जो है एक वेट खुद ही अपने तरीके से डायग्नोस करता है, बिकॉज सिम्टोमेटिक डायग्नोसिस करेगा। अब गाइस मैं आपको वीडियो का एक और पार्ट बताता हूँ, यानी जो पोस्टमार्टम एक डायग्नोसिस एक टर्म आती है। तो गाइस जब भी किसी एनिमल को rabies हो गया है तब हम उसका पोस्टमार्टम जब भी करवाते हैं तब निगरी बॉडीज़ उसके ब्रेन में पाई जाती है, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये जो डॉग है rabies की वजह से ही इसकी डेथ हुई है। अब गाइस हम बात करते हैं इसके प्रिवेंशन की। आपको गाइस प्रिवेंशन में क्या करना है, सबसे पहले ही आप एक चीज़ ज़रूर ध्यान दें, आपके डॉग को वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं rabies के बारे में। Rabies के बारे में आपको पता होना चाहिए और rabies से ही रिलेटेड जो वैक्सीनेशन की जो, जो भी शेड्यूल होता है एनुअली या जो आप स्टार्टिंग में पपी लेके आते हो उसका जो शेड्यूल है आपको हमारे चैनल पे भी वीडियो मिल जाएगी वैक्सीनेशन शेड्यूल की, आप वहाँ पे जाके आप ज़रूर देखें और अपने डॉग को वैक्सीनेशन ज़रूर करवाएं। तो गाइस इसके जो बेसिकली हमने सिम्टम्स की बात कर ली है, इसकी डेफिनेशन की बात कर ली है, ये कितनी घातक होती है उसके बारे में आपको बता दिया है। अब गाइस एक पॉइंट हम आपको बताते हैं ये ट्रांसमिट कैसे होती है। देखिए गाइस आप सोच रहे होंगे कि कई बार क्या होता है कि मैंने वैक्सीनेशन तो करवा ली बट वो प्रॉपर ढंग से नहीं हुई है। तो गाइस इसके ट्रांसमिशन में जो मुंगूज एक इंसेक्ट होता है गाइस, मुंगूज के बाइट करने की वजह से ये जो rabies नाम की बीमारी हो जाती है और बाय लिकिंग से भी हो जाती है। यानी अगर आपका एक हेल्दी डॉग है, अगर वो rabiddog को लिक भी कर ले या उसके कोई भी प्रोडक्ट को जो वो यूज़ कर रहा है उसके साथ उसके रिलेशन में आ जाए, तब क्या होता है गाइस ये rabies ट्रांसमिट हो जाता है। और गाइस ये वायरल डिजीज़ है, आपको इस बात का ज़रूर ध्यान देना है। और गाइस इस वीडियो का जो मेन जो टॉपिक है वो है गाइस जूनोटिक डिजीज़ है ये, यानी जूनोटिक एनिमल्स से ह्यूमन बींग्स में हो जाएगी और ये आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा घातक सिद्ध हो सकती है। तो गाइज़ आशा करता हूँ आपको मैंने जितना भी पॉइंट्स बताए हैं, जितने भी rabies के बारे में बताए हैं, देखिए गाइज़ मैं आपको डीपली नहीं लेके गया हूँ, बिल्कुल ही बेसिकली मैंने आपको कवर करने की कोशिश की है। और गाइज़ इन सिम्टम्स के अलावा कुछ और सिम्टम्स भी हैं, जैसे जब आपका जो डॉग वॉक कर रहा है तो वो इनकोऑर्डिनेट मूव करेगा, यानी उसकी वॉकिंग अनकोऑर्डिनेट कर जाएगी और वो यानी बिल्कुल ढीला ढाला होता हुआ ना दीवारों से टकराता हुआ जाएगा, तब ये भी एक सिम्टम शो होता है। और जो उसकी जो मसल्स होती हैं काफ़ी ज़्यादा ट्रेम्बल करनी स्टार्ट कर जाती है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, कांपना स्टार्ट कर देती है। तो इस सिम्टम से भी आप डायग्नोज कर सकते हो कि जो मेरा डॉग है, भगवान ना करे आपके डॉग को ये हो, बट अगर कोई भी डॉग हो तब आप उससे पहचान ले, कोई स्ट्रीट हो डॉग ही क्यों ना हो, बिकॉज गाइस स्ट्रीट डॉग से भी फैलता है ये काफ़ी ज़्यादा। तो गाइज़ आशा करता हूँ आपको मैंने जितने भी पॉइंट्स बताए हैं समझ में आ गए होंगे। तो guys thank you so much for watching this and please do like subscribe and comment. Thank you so much. और गाइज़ पेट विजन चैनल से आप जुड़िए, आपको अपने डॉग से रिलेटेड केयर बताई जाएगी। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमारे पेट विजन इंस्टाग्राम आईडी है, इंस्टाग्राम अकाउंट है, आप उस पर आएँ और मैसेजेस करें। आपको कुछ जानना हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you so much guys.